Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं पॉलिटी में नया टॉपिक जो ऐड हुआ है राजस्थान के जिले तथा जिला प्रशासन, तो उसके बारे में हम बात करेंगे। और ये टॉपिक जो है जिसमें राजस्थान के जिले, ये आपकी ज्योग्राफी में भी राजस्थान का जब आप भूगोल पढ़ेंगे तो वहां पर भी आपके काम आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। राजस्थान के जिले तथा जिला प्रशासन। तो सबसे पहले हम राजस्थान के जिले के बारे में बात करेंगे और बाद में हम जिला प्रशासन की बात करेंगे। स्वतंत्रता के बाद जब एकीकरण हुआ राजस्थान का, 1 नवंबर 1956 को पूरा हुआ एकीकरण, तो उस समय 26 जिले जो थे बनाए गए थे। तो आपको यदि क्वेश्चन पूछा जाता है कि राजस्थान के एकीकरण के समय राजस्थान में कितने जिले थे, तो 26 जिले थे, 26 जिले थे। ठीक है, एक क्वेश्चन आपका यहाँ बनता है। उसके बाद 27वां जिला जो है वो धौलपुर था, जो कि उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में बना। उन्नीस सौ इक्यानवे में तीन जिले बनाए गए, बारां, दौसा और राजसमंद। बारां अट्ठाईसवां जिला, दौसा उनतीसवां जिला, राजसमंद तीसवां जिला और हनुमानगढ़ इकतीसवां जिला। उसके बाद उन्नीस सौ सत्तानवे में करौली बत्तीसवां जिला बना और 2008 में प्रतापगढ़ तेईस तैतीसवां जिला बना। ठीक है, अब यहाँ पर आपके तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये पूछे जाते हैं कि राजस्थान का एकीकरण जो है वो कब हुआ, 1 नवंबर 1956 को, और कितने जिले थे उस वक्त, 26 जिले थे। ठीक है, उसके बाद अंतिम जिला जो कि तैतीसवां जिला था, तो वह कब बना और कौन सा था, तो 2008 ईस्वी में प्रतापगढ़ जो है वह तैतीसवां जिला बना और अब राजस्थान में 33 जिले हैं। ठीक है, चलिए, वर्तमान में 26 जनवरी 2008, ठीक है, वर्तमान में 26 जनवरी 2008 से 33 जिले हैं, 7 संभाग हैं, 33 जिला परिषदें हैं। जब 33 जिले हैं तो परिषदें जो हैं, जिला परिषदें वो भी 33 ही होंगी। तीन सौ बावन पंचायत समितियां हैं, 11,341 ग्राम पंचायत हैं, 10 नगर निगम हैं, 34 नगर परिषद हैं, एक सौ बावन नगर पालिका हैं और दो सौ सतासी तहसील है। अब ये आंकड़े जो हैं वो आपको याद करने होंगे, क्योंकि ये मैंने RBSE की बुक से नहीं लिए हैं, बल्कि ये जो ऑथेंटिक साइट है वहां से मैंने लिए हैं। तो चलिए आप मेरे साथ ही इनको यहीं पर याद कर लीजिए कि जो जिले हैं वो 33 हैं, तो जिला परिषदें भी 33 होंगी और साथ हमारे संभाग हैं जिनकी हम अभी बात करेंगे। ठीक है, ये तीनों आपको याद हो गए। इसके अलावा 10 नगर निगम हैं।
ठीक है, दस नगर निगम है, चौंतीस नगर परिषद है और एक सौ बावन नगर पालिका है। चलिए नेक्स्ट, जो दस नगर निगम है वो कौन से हैं, क्योंकि यहाँ से प्रश्न जो है वो आता है। अब देखिए दस नगर निगम जो है वो कैसे याद होंगे। वैसे तो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है A B B C J J U, ठीक है, A B B C J J U. A से अजमेर, बी से भरतपुर, बी से बीकानेर, सी से कोटा, जे से जयपुर, जे से जोधपुर और यू से उदयपुर। वहीं पर कोटा, जयपुर और जोधपुर, यहाँ पर दो दो नगर निगम है, ठीक है, कोटा, जयपुर और जोधपुर, यहाँ पर दो दो नगर निगम है। और क्यों है? क्योंकि नगर निगम जो है वो निर्धारित होते हैं जनसंख्या के आधार पर, और कितनी जनसंख्या से अधिक को नगर निगम की श्रेणी में रखा जाता है, तो आपको ये कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना है, क्योंकि आपको ये चीज याद हो चुकी है। तो कोटा, जयपुर और जोधपुर, यहाँ पर दो दो नगर निगम है, और अजमेर, भरतपुर, बीकानेर और उदयपुर, ये और नगर निगम, नगर निगम जो है ये चार हैं। अब नगर निगम को याद करने की एक और ट्रिक है, और वो क्या है, यदि आपको सात संभाग याद है राजस्थान के तब भी आप इसको कर पाएंगे, ठीक है। अजमेर, भरतपुर, बीकानेर, कोटा, जयपुर, जोधपुर और उदयपुर, ये सात आपके संभाग हैं। यहीं पर नगर निगम जो वह है स्थापित किए गए हैं, और जिसमें कोटा, जयपुर और जोधपुर, यहाँ पर दो दो नगर निगम है। इससे आपको और भी आसान तरीके से ये याद रह जाएगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं राजस्थान में जिलेवार संभाग। अब राजस्थान में सात संभाग हैं, ठीक है, ये हमें याद है, अजमेर, भरतपुर, बीकानेर, कोटा, जयपुर, जोधपुर, उदयपुर, ये सात संभाग हैं। लेकिन ये सात संभागों में कौन-कौन से जिले आते हैं उनको भी याद रखना जरूरी है, क्योंकि पूछा जा सकता है कि कोटा संभाग में कौन-कौन से जिले आते हैं या भरतपुर संभाग में कौन-कौन से जिले आते हैं, तो ये आपको याद रखना ही होगा। चलिए, बीकानेर संभाग में बीकानेर, गंगानगर, चूरू और हनुमानगढ़। अजमेर संभाग में अजमेर, भीलवाड़ा, टोंक, नागौर। कोटा संभाग में कोटा, बारा, बूंदी, झालावाड़। भरतपुर संभाग में भरतपुर, करौली, सवाई माधोपुर और धौलपुर। जयपुर संभाग में जयपुर, दौसा, झुंझुनू, अलवर, सीकर। उदयपुर संभाग में डूंगरपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, राजसमंद, उदयपुर। जोधपुर संभाग में जैसलमेर, बाड़मेर, जालोर, सिरोही और पाली। चलिए अब हम इसको थोड़ा मैप के थ्रू समझ लेते हैं, जिससे कि हमें और भी याद रह सके। ये देखिए, ये है राजस्थान का मैप। थोड़ा सा आपको छोटा दिखाई दे रहा होगा, लेकिन कोशिश करिए कि आपको ये समझ में आ जाए, ठीक है। तो अब देखिए, ये आपके सात संभाग हैं, जहां पर ये आपका बीकानेर संभाग है जो कि रेड में है, जिसमें बीकानेर, बीकानेर, जिला आएगा श्री गंगानगर, हनुमानगढ़ और चुरू। बीकानेर संभाग में चार जिले आते हैं, बीकानेर, श्री गंगानगर, हनुमानगढ़ और चुरू। अब नेक्स्ट बात करते हैं जोधपुर संभाग की, ठीक है। ये ब्लू कलर में जो है यह जोधपुर संभाग है, जिसमें आएगा जैसलमेर, बाड़मेर, जालोर, सिरोही, पाली और खुद जोधपुर, ठीक है। इस तरीके से ये छह जिले जो हैं यह जोधपुर संभाग में आते हैं। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं अजमेर संभाग की। अजमेर संभाग में अजमेर, नागौर, भीलवाड़ा और टोंक, ये चार जिले जो हैं यह अजमेर संभाग में आते हैं, जो कि रेड कलर में दिखा रखे हैं, ठीक है। उसके बाद फोर्थ नंबर पर जयपुर संभाग, जयपुर संभाग में आता है जयपुर, सीकर, झुंझुनू, अलवर और दौसा। नेक्स्ट भरतपुर संभाग जो है, जो कि हमारा पूर्वी राजस्थान है, भरतपुर, धौलपुर, करौली और सवाई माधोपुर, ये चार जिले जो हैं यह भरतपुर संभाग में आते हैं। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं कोटा संभाग की, जिसमें बूंदी, कोटा, प्रतापगढ़ और बारां, ये सभी चारों जिले जो हैं यह कोटा संभाग के अंतर्गत आते हैं। अंतिम जो हमारा संभाग है उदयपुर संभाग, इसमें उदयपुर, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ प्रतापगढ़, ये जो छह जिले हैं यह किसमें आते हैं? उदयपुर संभाग में। तो इस तरीके से आप भी मैप जो है वह बनाइए और इनको फिल करिए, जिससे कि आपको याद रहेगा एग्जाम टाइम तक, ठीक है। अब हम बात कर रहे हैं नगर निगम जो दस थे, अब हमको सात संभाग जो हैं वो याद हो चुके हैं, तो हमें नगर निगम जो है वह भी याद हो जाएंगे, क्योंकि हमारे जो सात संभाग हैं वहां पर जयपुर में दो नगर निगम, जोधपुर में दो नगर निगम और कोटा में दो नगर निगम, ठीक है। इस तरीके से हमारे दस नगर निगम हैं। तो अब आपको ये हमेशा याद रहेगा। तो ये जो संभाग बनाए गए थे, तो संभागीय व्यवस्था का निर्माण जो है वो किसके लिए किया गया? जिला कलेक्टर के कार्यों पर पर्यवेक्षण यानी सुपरविजन के लिए किया गया, ठीक है। ये क्वेश्चन बनता है कि संभागीय व्यवस्था का निर्माण क्यों किया गया? जिला कलेक्टर के कार्यों पर पर्यवेक्षण के लिए संभागीय व्यवस्था का निर्माण किया गया। अठारह सौ उनतीस ईस्वी में संभागीय व्यवस्था का निर्माण, उस वक्त पांच संभाग थे। कितने थे? पांच संभाग थे। कब? अठारह सौ उनतीस ईस्वी में। बीकानेर, अजमेर, कोटा, उदयपुर और जोधपुर, ठीक है, ये थे हमारे संभाग। 1887 ईस्वी में उदयपुर और 2005 ईस्वी में भरतपुर, ये दो संभाग जो हैं ये बाद में बनाए गए, ठीक है। 1887 में जयपुर और 2005 ईस्वी में भरतपुर, ये दो संभाग बनाए गए और फिर आज हमारे सात संभाग हैं, ठीक है, बीकानेर, अजमेर, कोटा, उदयपुर, जोधपुर, जयपुर और भरतपुर।